सत्य और अहिंसा का महत्व। Bhagavad Gita के अनुसार Bhagavad Gita, जो महाभारत के भीष्म पर्व का हिस्सा है, जीवन के महत्वपूर्ण सिद्धांतों का अद्वितीय संग्रह है। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को धर्म, कर्म और जीवन के विभिन्न पहलुओं पर ज्ञान प्रदान किया। इसमें सत्य और अहिंसा को भी विशेष महत्व दिया गया है, जो जीवन में सही मार्ग पर चलने का मार्गदर्शन करता है। सत्य का महत्व। सत्य, सच्चाई का महत्व Bhagavad Gita में अत्यंत उच्च स्थान रखता है। सत्य जीवन की नींव है और यह व्यक्ति को आत्मज्ञान और आत्म साक्षात्कार की ओर ले जाता है। सत्य के पालन से व्यक्ति मानसिक शांति और आंतरिक संतोष प्राप्त करता है। सत्य के माध्यम से ही हम अपने जीवन के उद्देश्य को समझ सकते हैं और सही निर्णय ले सकते हैं। Bhagavad Gita में कहा गया है कि सत्य एक ऐसी शक्ति है जो किसी भी परिस्थिति में नहीं हिलती। सत्य की खोज और उसका पालन करने वाला व्यक्ति किसी भी कठिनाई का सामना करने में सक्षम होता है। श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताया कि सत्य के पथ पर चलना हमेशा सही होता है, भले ही वह पथ कठिन और चुनौतीपूर्ण हो। सत्य का पालन करने से न केवल व्यक्तिगत जीवन में सुधार होता है, बल्कि यह समाज में भी शांति और सद्भावना लाता है। अहिंसा का महत्व। अहिंसा हिंसा न करना Bhagavad Gita का एक अन्य महत्वपूर्ण सिद्धांत है। अहिंसा का अर्थ केवल शारीरिक हिंसा न करना ही नहीं है, बल्कि यह विचार और विचारों, शब्दों और कर्मों में भी हिंसा न करने की शिक्षा देता है। अहिंसा का पालन व्यक्ति के भीतर करुणा, दया और प्रेम को बढ़ावा देता है। यह व्यक्ति को आत्मनियंत्रण और आत्मसंयम की दिशा में अग्रसर करता है। श्री कृष्ण ने अर्जुन को यह स्पष्ट किया कि अहिंसा केवल शारीरिक स्तर पर नहीं, बल्कि मानसिक और भावनात्मक स्तर पर भी होनी चाहिए। जब हम अपने विचारों में अहिंसा का पालन करते हैं तो हम दूसरों के प्रति सम्मान और प्रेम का भाव रखते हैं। अहिंसा का पालन करने से व्यक्ति का मन शुद्ध और शांत रहता है, जिससे वह सही निर्णय लेने में सक्षम होता है। सत्य और अहिंसा का समन्वय। Bhagavad Gita में सत्य और अहिंसा का समन्वय जीवन के सही मार्ग को दर्शाता है। सत्य और अहिंसा एक दूसरे के पूरक हैं। सत्य का पालन करने वाला व्यक्ति अहिंसा के मार्ग पर स्वाभाविक रूप से चलता है, क्योंकि सच्चाई के रास्ते पर हिंसा का कोई स्थान नहीं होता। इसी प्रकार अहिंसा का पालन करने वाला व्यक्ति सत्य का भी अनुसरण करता है, क्योंकि अहिंसा का मूल सिद्धांत ही सत्य पर आधारित होता है। जीवन में सत्य और अहिंसा का पालन हमें न केवल व्यक्तिगत शांति और संतोष प्राप्त करने में मदद करता है, बल्कि यह समाज और संसार में भी शांति और समृद्धि का वातावरण बनाने में सहायक होता है। Bhagavad Gita के इन सिद्धांतों का अनुसरण कर हम अपने जीवन को उच्चतर और आत्म साक्षात्कार की ओर ले जा सकते हैं। Bhagavad Gita में सत्य और अहिंसा का महत्व अत्यधिक है। ये सिद्धांत जीवन को सच्चाई, शांति और सद्भावना की ओर ले जाते हैं।
सत्य और अहिंसा का पालन कर हम अपने जीवन को उच्चतर और आत्म साक्षात्कार की दिशा में ले जा सकते हैं। जीवन में इन सिद्धांतों का पालन कर हम न केवल व्यक्तिगत स्तर पर बल्कि समाज और संसार में भी सकारात्मक परिवर्तन ला सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो और इससे कुछ सीखने को मिला हो तो कृपया हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आपकी प्रतिक्रियाएं हमें और भी प्रेरित करती हैं। आपके समर्थन के बिना हमारा यह प्रयास अधूरा है। भगवान श्री कृष्ण की कृपा हमेशा आपके साथ बनी रहे। जय श्री कृष्ण।